नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। विपक्षी गठबंधन इंडिया की वर्चुअल बैठक में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को चेयरपर्सन बनाया गया है। कर्नाटक डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार ने खड़गे को सोशल मीडिया एक्स पर बधाई दी। शिवकुमार ने लिखा, मल्लिकार्जुन खड़गे सिर्फ कर्नाटक का गौरव नहीं है, वह देश का गौरव है और इस समय हमारे सबसे अनुभवी नेताओं में से एक हैं। इंडिया का चेयरपर्सन चुने जाने पर मेरी शुभकामनाएं। उधर मीटिंग खत्म करने के बाद पुणे में शरद पवार ने कहा, पार्टियों के बीच संयोजक की नियुक्ति को लेकर कोई विवाद नहीं है। मीटिंग में नीतीश कुमार का नाम संयोजक के लिए सुझाया गया था। बाद में सहमति बनी कि पार्टी प्रमुखों की एक टीम बनाई जानी चाहिए, संयोजक नियुक्त करने की जरूरत नहीं है। लोकसभा चुनाव को लेकर पवार ने कहा, गठबंधन को वोट मांगने के लिए किसी एक चेहरे को पेश करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि नेता कोई भी हो सकता है। ये इलेक्शन रिजल्ट घोषित होने के बाद चुना जाएगा। जेडीयू प्रवक्ता त्यागी ने बताया, वर्चुअल मीटिंग में नीतीश कुमार को संयोजक बनाने का प्रस्ताव रखा गया था, लेकिन उन्होंने इसे ठुकरा दिया। नीतीश गठबंधन के निर्माता हैं और यह पद संयोजक से बड़ा होता है। प्रधानमंत्री चेहरे के सवाल का जवाब देते हुए त्यागी बोले, पहले चुनाव रिजल्ट घोषित हो जाए, उसके बाद इस पर बात करेंगे। इंडिया ब्लॉक के नेताओं ने ऑनलाइन मुलाकात की और गठबंधन पर सार्थक चर्चा की। हर कोई इस बात से खुश है कि सीट बंटवारे पर बातचीत सकारात्मक तरीके से आगे बढ़ रही है। सभी दलों को अपनी सुविधा अनुसार भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल होने का न्योता दिया है। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल शनिवार शाम कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से मिलने उनके घर पहुंचे। दोनों की मुलाकात के दौरान राहुल गांधी भी मौजूद रहे। माना जा रहा है कि एएपी और कांग्रेस के बीच सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत हो सकती है। इसी के साथ बने रहे Asia News India के साथ। धन्यवाद।